दियर स्टुडेंट्स आज के इस वीडियो में हमें कारपनिक योगिकों के नामकरन की IUPAC पत्ती के बारे में समझेंगे पिछले वीडियो में हमने रूड पत्ती के बारे में जानकरी प्राप्त की थी और उसके बाद में अगले वीडियो में हमने वीद्पन पत्ती के बारे में जानकरी प्राप्त की थी और आज का इस वीडियो है जो कारपनिक योगिकों के नामकरन का तीसरा वीडियो है यह है IUPAC पदती के दुवारा कार्बनी क्योगिकों के नाम करन की पदती के उपर है देखिएगा जिस परकार से पेड़ पोदे और जी जन्तों के नाम होते हैं हमारे राजस्थान में ही अपने बात करें तो अलग-अलग छेतरों में भासा बदल जाती है और वस्तों के पोदों के जन्तों के नाम भी बदल जाते है ठीक है इसलिए जो पेड़ पोदे हैं जी जन्तों हैं उनका विगनिक नाम दिया गया है कि चाहिए पूरी दुनिया में आप कहीं भी चले जाएं उस पोदे का नाम वो ही रहेगा एक नाम रहेगा चीक है उसी प्रकार से जैसे इसके लिए अपने हमारे एक पाठ है गा 14 का पाठ उसमें कुस पोदो की जन्तु के नाम है जैसे रोहिडा राजस्थान का राज्य पूश्फ है रोहिडा आप जानते हैं सभी जिसे मारवाड का सागवान भी कहते हैं और इसका नाम है टेकोमेला अंडूलेटा ये इसका वेग्यानिक नाम है वारसपतिक नाम है ये नाम इसका चाहिए आप दुनिया में कहीं चले जाएं टेकोमेला अंडूलेटा ही होगा ठीक है उसी प्रकार से जैसे मालीजी एक खेजडी है खेजडी के राजस्तान में ही कई नाम है जैसे इसको कई जगे इसको जांटी भी कहते हैं सम्मी का अवरक्ष भी कहते हैं तो यहाँ पर खेजडी एक राज्य अवरक्ष इसका एक विग्यानिक का नाम है चाहे आप मद्यपरदेश में चले जाओ, चाहे आप अमेरिका चले जाओ, चाहे आप इंग्लेंट चले जाओ, या श्रीलंका चले जाओ, ताकि विग्यानिक जो है, वो पेड़ पोदे और जी जनतों के बारे में आसानी चे अधन कर सकें, इसलिए एक सिधान्त एक नियम बनाए गया है, उस नियमों के आधार पर ही पेड़पोदों के और जुनतों के नाम रखे जाते हैं। जिस प्रकार से पेड़ पोदे और जी जूंतों के नाम विज्ञानिकों ने कुछ नियम बनाए हैं, उस अधार पे रखे ठीक वेशे ही, जो कार्पनी क्योगिक हैं, उनके नाम करने के लिए जो आयूपी सिपत्ति दी गई है, वो भी पूरी दुनिया में एक ही है, तो यह परत्वी पर आप कहीं भी चले जाईएगा, उस कार्पनी क्योगिक का नाम आयूपी सिपत्ति के नुसार वो ही मिलेगा आपको, एक ही रहेगा, जैसा कि आप जानते ही, इस पार्ट में से च्यार नमर का क्यूशन पूछा जाना है, और दो क्यूशन आएगे, एक क्यूश कि कार्पनी क्योगिक का नाम क्या होगा, या हाइट्रो कार्पन का आयूपी सिपत्ति में नाम लिखिए, ठीक है, अब देखिए, परसन में यदि आयूपी सिपत्ति नाम कहीं नहीं दिया हुआ है, अगर क्यूशन इस परकार चाज़े, ये निमे लिखित कार्पनी वीखकों का नामखरण कीया दाता है अपने यहां बात यह कर रहे थे साथ में की एक नमबर का छोटा问 यह गाता है तो एक नमबर का छोटा question यह जो I upse c पदती है I upse e का पूरा नाम फूल फोरम जो है यहीं से एक नमबर का इंटरनेस्ट्रनống I का मतलब International U का मतलब है Union P का मतलब है Pure A का मतलब है Applied और C का मतलब है Chemistry Chemistry यानिकी रसायन विज्ञान रसायन सास्तर या रसायन विज्ञान ये की बात है तो IUPAC का पूरा नाम Board प्रिक्षा में पूछा गया है और ये एक नमबर का छोटा Question बनता है तो आपको पूरा नाम रखना है International Union of Pure and Applied Chemistry ठीक है अब इसके बारे में हमागे विश्टार से बात करेंगे कि IUPAC पत्ती क्या है इसके क्या नियम है देखे यहाँ पर आपको टोपिक आपके किताब में पेसरा पोइंट जो है कारबनी क्योगिकों के नाम करने की पत्ती में IUPAC पत्ती लिखा हुआ है है तो ले देखते हैं इसमें रसायन गो देखो रसायन ग्यों का मतलब क्या है ऐसे विग्यानिक जो रसायन विग्यान के उपर परियोग करते हैं रसायन विग्यान में काम करते हैं उन वेग्यानिकों को रसायन ये ग्यों कहता है, चीक है, तो रसायन वेग्यान में काम करने वाले वेग्यानिकों ने, उनकी एक अंतराष्ट यूनियन है, इंटरनेसलल यूनियन, यह के संघ्थन है, जो इसका नाम था nा, I.U. I.U. यानि की international union International यानि की अंतराष्ट्री है ठिक है union ये रहा union ने योगिकों के नामकरण के लिए कुछ महतोपूर्ण नियम बनाए हैं बहुत सारे वेग्यानिक हैं जो यहां पर काम करते हैं इसमें नामकरण वाले पत्ती में या department में इसमें और वो उनके कुछ नियमँ के अधार पर ही कारपनी क्योगिका का नाम करन किया दाता है यशा नहीं कि अपनी मर्जी से कोई भी बेगर के अपना नाम दे देगा कुछ नियम बने वोए है उन्यमों के अधार परी, वो नियम अपन समझेंगे इस पत्ती के अनुसार सभी कारगणी क्योग का नामकरण किया दा सकता है जो सरवत तर्मान्ने है सरवत तर्मान्ने है कि यह जो नाम जो IORPSC सी जो नाम दे दिया वो पूरी दुनिया के अंदर मानने होगा सब्सक्राइब कोई सा भी देश हो कहीं पर भी चले जाओ सब्सक्राइब मानने होगा वो ही नाम उसका माना जाएगा इस पत्ति के नुसार सरल कार्बनी क्योगिक ऐसे एलकेन, एलकिन और एलकाइन या हाइड्रोकार्बन है का नामकरन निम्नाउसार किया आगे दाता है देखिएगा एलकेन, एलकिन और एलकाइन के बारे में हम आगे की वीडियोज में समझेंगे पहले हम केवल आईउपेसी तो पत्ति है उसी के बारे में कुछ से बेसिक जानकादी पराप्त कर रहे है जो नियम है वो यहाँ पर तीन पोइंट है देखिएगा इन तीन पोइंटों को आप समझ लीजिए आपका क्यूस्टन कभी भी बोर्ड प्रिशा में गलत नहीं होगा आप बिल्कूल आसानी से इसका नाम लिख पाओगे तो नाम करन के लिए तो पहला पोइंट है या पहला नियम वो है हाइड्रो कार्बन हाइड्रो कार्बन कार्बन जिसमें कार्बन हो और हाइड्रोजन हो ठीक है ना हाइड्रो कार्बन के नाम करन में कार्बनिक योगी के अनु तो कार्बनिक योगी की तो बन गया ठीक है ना कार्बनिक योगी के अनु में उपस्तित कार्बन प्रमाणों के संख्या के आदार पर देखो कार्बन कितने है कार्बन प्रमाणों के संख्या के इन नहीं है कि एक कार्बन है दो कार्बन है तीन कार कि क्योंगी कह JASON का पूर्वर लगन लिखा जाता है पुर्वर लगन क्योंका पहले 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 और लगन मानि होता जूड़ना उपर नाम के पहले आपकाछे सर किसे समझना नहीं हम देखेगा अब देखे दुबारा इसको कार्बन परोणों की संख्या जैसे हमाली जे किसी कार्बन के अंदर किसी योगिक में कार्बनी के योगिक में एक कार्बन है कितना कार्बन है? एक कार्बन तो एक कार्बन के लिए पुरू लगन है मेथ एक कार्बन के लिए पन क्या लिखेंगे मेथ दो कार्बन के लिखेंगे एथ तीन कार्बन के लिए प्रोब च्यार कार्बन के लिए ब्यूट इस परकार से ये पूर्वलगन है ठीक है नाम के पन सुरुवात यहां से करेंगे पहली बात दूसरी जो खास बात वो है अनू में उपस्तित बंद के अधार पर बंद तीन प्रकार के होते हैं एकल बंद, दिवी बंद और त्री बंद यानि कि कार्बन कार्बन के बीच में अगर एकल बंद है ठीक है ना या दीबन भी हो सकता है या carbon carbon के वीचे त्रीबन भी हो सकता है तो ये बंद के अधार पर उसका अनुलगन लिखा जाएगा अनुलगन कि अधार बाद में जोडना उसके पीछे जोडेंगे बाद में ठीक है ना आपको केसे सर समझें नहीं तो देखीएगा यह रहे है अनुलगन अगर कार्बन कार्बन की वीच में एकल बंद है देखो बंद खरना आपको यह रहा एकल बंद तो उसके आगे एन जोड़ देंगे अनुलगन क्या जोड़ देंगे एन अगर द्वी बंद है तो क्या जोड़ देंगे इन यह रहा दियुदन देखंगे आपको दिखरें कार्बन कर्बन की इचैने तीन बंद है तो उसे उसके आगे आएन जोड़ देंगे अनलोगन का दोड़ देंगे आएन किलियार? अब थोड़ा सा आप देखें का दूबारा एक बार इसको ज़से मैं बताओं आपको कि पांस कार्बन है श्रमानिजी यहां बना देतों हो मैं एक कार्बन दो बना वाई है दूसरा इधर इधर बना दिया इसरा इधर बना दिया हमने तो क्या जोड़ देंगे एन तो क्या नाम पड़ जाएगा इसका paint प्लस एन ठीक है और इसको जोड़ेंगे अपने जिस परकार चे आप हिंदी में संधी पड़ते हो ना संधी और संधी विछेद ठीक है ना उपसरक परते जोड़ते हैं वेशे प्लस एन तो नाम पड़ गाएगा इसका paint एन क्या लिखेंगे इसको अपने paint एन लिखेंगे ठीक है paint हो गया इसका नाम यह लीजिए इस परकार से हमें कार्बनी क्योंकों का नाम करेंगे अगर double bond आ गया यहां पर मालीजिए तो क्या दोड़ देंगे जो है कार्बन कार्बन हो गया और पांस कार्बन है किस प्रकार से आगे बहुँ और भी है इसका इन लोण हो जाएगा और पांस कार्बन हो गया है तो आइन जोड़ देंगे आगे, क्या जोड़ देंगे, आइन, तो क्या नाम हो जाएगा इसका, पेंट आइन, ठीक है, पेंट पलस आइन है, पेंट आइन नाम हो जाएगा इसका, इस परकार से कार्बन ही की होगी, जो है उनका नामकरन करने के लिए अपने दो नियें पड नाम के पहले लिखेंगे, ठीक है? और दोसरा है बंद की आदार पर, कार्बन कार्बन की बीच में बंद आप, एकल बंध द्वी बंध और त्री बंध की आदार पर अनुलागन लगाएंगे, एन आईन, फीक है? पूर्व लगन को जोड का हाइड्रो कार्बन का पूरा नाम लिखा जाएगा अब देख्छे आपको ज्यादा तो नहीं लेकिन 6 या साथ तक आपको आपकर नाम‡ याद करने है हाइड्रो कार्बना। जब एक कार्बन होता तो सिमेंस कहते हैं 2 होता है तो यहां तक आपकी कई बार बोड प्रिक्षा में पूछी गई है तो यह तो आपको त्यार करना ही करना है ठीक है उसके आगे आप दस्ते जात करते हो तो बहुत अच्छी बात है और इनके अपने कार्बन कार्बन के मत दिया अगर बंद की पर का बात करें अगर एकल बंद होता है तो उसके उपन एलकेन कहते हैं देखो उपर अभी नामा था ना एलकेन एकल बंद वाले को एलकन कहेंगे अगर दी बंद है तो उसे एलकाइन कहेंगे और त्री बंद है ट्रिपल बंद है तो उसे एलकाइन कहेंगे ठीक है कार्पन कार्पन के बीच में जो एकल बंद होता है तो वो एलकाइन सिरनी में आते हैं Double bond होता है तो आयलकीन श्रेनी में आते हैं Triple bond होता है तो एलकैन श्रेनी में आते हैं आधको यशी की आगे जो एलकैन, एite नाम आरा नратьने तो यह नाम यह instructors लिया गया इite यह रहा है यह रहा है यह रहा है एलकीन इisf L plus IN तो A नाम यहीं से लिया गया है डबल बॉन्ड के लिए और L काइन आइन रखो उतारण कीजिए आप L काइन आइन आइन नाम यहां से लिया गया है अब आपके साथ क्लियर हो गया होगा ठीक है उसमें कार्वन कार्वन मिसमें एकल बंड हो अलकेन है लोड़ देंगे ठीक है आपको इतना रखना है और आगे के वीडियो में हम एलकेन एलकीन और एलकाइन के लिए अलग से एक एक वीडियो अलग बनाएंगे ताकि आपके सारे मिक्स नहीं हो तो नेक्स वीडियो अपनी दो पाठे पूस्तक है उसमें देखेगा आप यह रहा तिकना एलकेन का नामकरण यह हम अगलाई वीडियो के अंदर समझेंगे इस प्रकार से हमने कारबनी क्योंकी को यह नामकरण के लिए जो तीन पतियां है उन तीनों पतियों के लिए अलग वीडियो में हमने जानकरण प्राप्त की धन्यवाद